नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात देखने वाले तीन ड्रीम इलेवन की winning teams dream eleven three land T twenty blast की जो मैच है S C K versus S L S की अ, अ, तीन ड्रीम ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स हम देखने वाले हैं। तो जैसे कि मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया है, आपको उस पर क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक यहाँ पे टीम नहीं बनाई है तो आपको क्रिएट टीम पर क्लिक करनी होगी, लेकिन मैं ऑलरेडी टीम टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाता जाऊँगा किस किस को लेना है आपको, किसको नहीं लेना है, और आखिर में कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, ताकि ऐसे ही वीडियो आप तक पहुँचते रहे। तो दोस्तों साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले। तो दोस्तों अब चलते हैं my team पर क्लिक करते हैं और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। सबसे पहली बात तो कहूँगा दोस्तों, थोड़ा रिस्की टीम है, रिस्की मैच है, तो हो सके तो सोच समझ के इन्वेस्ट कीजिएगा। तो सबसे पहले हम आ चुके हैं कीपिंग के सेक्शन पे। तो यहाँ पे दो ही कीपर है, तो उसमें से भी मैंने अभी एल जूलियन को लिया है, इसके अलावा दूसरा कीपर अभी मैं फ़िलहाल नहीं लूँगा। बैटिंग पर चलते हैं तो टी वेबस्टर काफ़ी बढ़िया बैटिंग कर सकते हैं, के सिमोन्स भी अच्छे बैट्समैन है और एन शॉक डेसन को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है, ये भी अच्छी बैटिंग कर सकते हैं। तो इस तरह से तीन बल्लेबाजों के साथ मैं जाने वाला हूँ। उसके बाद ऑलराउंडर पर चलते हैं तो हम सबको पता है कि केरन पोलार्ड और सुनील नरीन किस तरह से बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, तो ज़रूर हम इन दोनों के साथ ज़रूर जाएंगे। और जे मोहम्मद भी काफ़ी बढ़िया है, अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं और अच्छी खासी गेंदबाजी कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इनको भी एक टीम में, एक टीम में नहीं, मेरे ख्याल से हर टीम में इनको लेना अच्छा रहेगा। तो अभी फ़िलहाल मैंने तीन ऑलराउंडर को ले लिया। इसके बाद गेंदबाजी पर चलते तो यहाँ पे मैं चार गेंदबाजों के साथ जा रहा हूँ। सबसे पहले तो ऑफकोर्स रवि रामपॉल रहेंगे हमारे पास, इसके बाद बी चार्ल्स को मैंने लिया और वी सिंह को मैंने ले लिया और चौथे जो है देख सकते हैं आर हैरिस को मैं इस टीम में शामिल करूँगा। दोस्तों एक बात और बता दूं, यहाँ पे पहली मैच है तो ज़्यादा चेंजेस रह सकते हैं, तो ज़रूर मेरे टेलीग्राम की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, वहाँ से उसे ज्वाइन कर लीजिए ताकि कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो आपको मैं बता सकूँ। पहली टीम हमारी काफ़ी ज़बरदस्त बन चुकी है, जैसे कि आपको दिखा दूँ हमारी क्रेडिट भी ख़त्म हो चुके हैं, यानी हमने अच्छी खासी टीम बना ली है। चलिए कंटिन्यू पर क्लिक करके देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मैं सबसे पहले जे मोहम्मद को कप्तान बनाऊंगा और केरन पोलार्ड को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं सबसे पहले कीपिंग में हमने जे एल जूलियन को लिया है, इसके अलावा कोई और कीपर हम नहीं लेने वाले। बैटिंग की बात करें तो टी वेबस्टार को लिया है, के सिमॉन्स को लिया है और एन शॉक डेसन को लिया है। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो हमारे जाने पहचाने दो अच्छे अच्छे बड़े ऑलराउंडर हैं, वो है कैरन पोलार्ड और सुनील नरीन। इनको तो हम लेंगे ही हर टीम में, और जे मोहम्मद को भी मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। इस बार मेरे पास गेंदबाजी में चार गेंदबाज है दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं रवि रामपॉल को मैंने ले लिया है, बी चार्ल्स को भी मैं लूँगा, वी सिंह को भी ले रहा हूँ और आर हैरिस को भी मैं इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो कुल मिला के काफ़ी अच्छी बैटिंग, काफ़ी अच्छी टीम बन चुकी है। इस टीम को आप चाहे तो ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, आप चाहे तो स्मॉल लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। लेकिन अभी फ़िलहाल मैं आज की इस मैच में इस टीम इसमें आपको ज़्यादा बताऊंगा नहीं कि ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा यूज़ करनी है या फिर स्मॉल लीग के लिए, क्योंकि थोड़ा रिस्की मैच है, पहले से ही आपको बता चुका हूँ। तो आप सब अपने हिसाब से इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से आ, सोच समझ के इस टीम पर ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग लगानी है वो लगाइए। कैप्टन मैंने काफ़ी ज़बरदस्त चूज़ कर लिया है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं जे मोहम्मद को मैंने कैप्टन बनाया, काफ़ी अच्छी बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं। तो वही कैरन पोलार्ड को मैंने वाइस कैप्टन बनाया, ये भी हम सबको पता है काफ़ी ज़बरदस्त गेंद बल्लेबाजी कर सकते हैं, लेकिन गेंदबाजी वो अभी फ़िलहाल कम कर रहे हैं। तो यहाँ पे मुझे लगता है कि ये ऑप्शन इनका मुझे नहीं लगता कि गेंदबाजी कर सकते। हाँ करेंगे तो आपको अच्छा फ़ायदा हो सकता है। हाँ आप ऐसा भी कर सकते हैं दोस्तों, अगर आप चाहे तो कैरन पोलार्ड को कैप्टन और जे मोहम्मद को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, या फिर किसी दूसरी टीम में आप कैरन पोलार्ड को कैप्टन बना लीजिएगा और आप इस टीम को इसी तरह से रहने दीजिएगा। कुल मिला के हमारी काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। इस टीम को क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं। फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज कर सकते हैं। तो चलिए क्लोज करते हैं। अब मैं आपको दूसरी टीम में आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैं कीपिंग में दोनों कीपर के साथ जा रहा हूँ, जैसे कि आप देख ही पा रहे हैं। एल जूलियन तो है ही, लेकिन डैनियल विलियम्स को भी मैं इस टीम में लूँगा, ये भी अच्छे प्लेयर है, ज़रूर अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। इसके बाद बैटिंग पर चलते तो बैटिंग में मैंने टी वेबस्टार को लिया है, के सिमॉन्स को लिया है और ई निकोलसन को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तीनों की तीनों अच्छे बल्लेबाज है, तीनों की तीनों आप इस टीम में ले सकते हैं और आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। अब ऑलराउंडर पर चलते हैं तो कैरन पोलार्ड को मैं ले, मैंने ले लिया, सुनील नरीन को भी मैं लूँगा। इस बार मैं जे मोहम्मद के साथ नहीं जा रहा हूँ, उसके उनकी जगह पे एस शंकर को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। इनका नाम शिव शंकर है, तो मैं अभी फ़िलहाल इनको ज़रूर लूँगा। अगले टीम में देखते हैं हम कुछ चेंजेस और भी कर सकते हैं। चलिए गेंदबाजी पे चलते तो ऑफकोर्स रवि रामपाल को फिर से ले लिया, बी चार्ल्स को भी मैंने यहाँ पे शामिल कर लिया है और यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास आठ ही क्रेडिट बचे थे, तो मैंने यहाँ पे इरिक जी को यहाँ पे शामिल कर लिया है। तो देख सकते हैं यहाँ पे भी हमारे क्रेडिट पूरी तरह से ख़त्म हो चुके हैं, तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। ज़रूर आप इस टीम को अब हम कंटिन्यू पर क्लिक करके देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो इस टीम का कैप्टन मैंने जैसे कि आप देख पा रहे हैं टी वेबस्टर को बनाया और वाइस कैप्टन मैंने रवि रामपॉल को बनाया। अगर आप चाहे तो यहाँ पे केरन पोलार्ड को कैप्टन बना सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है टी वेबस्टर ज़्यादा बढ़िया चॉइस रहेगी कैप्टन के लिए। चलिए टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैंने इस बार दो कीपर को शामिल कर लिया है, एल जूलियन और डैनियल विलियम्स। दोनों के दोनों अच्छे खासे बल्लेबाज है और अच्छी खासी कीपिंग भी कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं। अगर बात करें बैटिंग की तो टी वेबस्टर को लिया है, के सिमोन्स को लिया है और एल निकोलसन को भी इस टीम में शामिल कर लिया है। ऑलराउंडर में ऑफकोर्स केरन पोलार्ड और सुनील नरीन तो हमारे हर टीम में रहेंगे। इसके अलावा मैंने एस शंकर को भी यहाँ पे ले लिया है, ये भी अच्छे खासे खेल सकते हैं, तो कम से कम एक टीम में आप इनको ज़रूर ले सकते हैं। गेंदबाजी में मैंने यहाँ पे रवि रामपॉल, बी चार्ल्स और इरिक जी को शामिल कर लिया है। ये भी काफ़ी अच्छे गेंदबाज है, ज़रूर आप इन तीनों को ले सकते हैं अपने टीम में और काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। तो कुल मिला के हमारी दूसरी टीम भी काफ़ी बढ़िया बन चुकी है। ज़रूर मैं इस टीम को कहूँगा आप ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है तो ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, आपको स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना है तो स्मॉल लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। दोनों के लिए काफ़ी अच्छी टीम है, तो ज़रूर आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो मैंने थोड़ा हटके यहाँ पे सोचा है। ऑफकोर्स आप देख सकते हैं टी वेबस्टर को मैंने कैप्टन बनाया और रवि रामपॉल को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों की दोनों बेस्ट है दोस्तों, ज़रूर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं, इन काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। टी वेबस्टर काफ़ी अच्छी बैटिंग तो कर ही सकते हैं, साथ ही साथ रवि रामपॉल हम सबको पता है काफ़ी एक्सपीरियंस है और काफ़ी अच्छी विकेटें मिलती है इनको, तो ज़रूर आप इनको भी वाइस कैप्टन बना सकते हैं। अगर आपको चेंजेस करना है तो आप ज़रूर कर सकते हैं। टी वेबस्टर को वाइस कैप्टन और केरन पोलार्ड को कैप्टन भी अगर आपको बनाना है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मुझे लगता है इसी तरह से रहने दिया तो ज़्यादा बेटर रहेगा। इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तीसरी टीम भी काफ़ी ज़बरदस्त बनने वाली है दोस्तों, पर यहाँ पे मैंने फिर से एक ही कीपर को शामिल कर लिया, एल जूलियन, इसके अलावा किसी और कीपर को नहीं ले रहा हूँ। बैटिंग पर चलते हैं तो यहाँ पे टी वेबस्टर है, के सिमोन्स को भी मैंने ले लिया है, लेकिन यहाँ पे एक चेंज और कर लिया है, जे जग इसार को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। ये भी काफ़ी अच्छे बैटिंग कर सकते हैं, तो ज़रूर आप कम से कम एक टीम में इनको ज़रूर शामिल कर सकते हैं। ऑलराउंडर की बात करें तो केरन पोलार्ड और सुनील नरीन भी है मेरे पास। फिर से जे मोहम्मद को मैंने ले लिया, यानी कुल मिला के काफ़ी ज़बरदस्त टीम बनने वाली है, और एम रिचर्ड्स को भी मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। तो इस तरह से कुल मिला के सबसे ज़बरदस्त टीम यही बनने वाली है। तो इसके बाद गेंदबाजी पर चलते तो ऑफकोर्स इस बार रवि रामपॉल को मैं नहीं लूँगा।
बी चार्ल्स को मैंने इस टीम में ले लिया, वी सिंह को लिया और सी रायमोंड को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। तो देख सकते हैं इस टीम के भी हमारे क्रेडिट का ख़त्म हो चुके हैं, यानी हमने ये भी टीम काफ़ी अच्छी बना ली है। तो ज़रूर आप इस तरह से टीम बना सकते हैं, आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। चलिए दोस्तों ग्रैंड लीग माफ़ कीजिएगा, कैप्टन और कंटिन्यू पर क्लिक करके कैप्टन और वाइस कैप्टन हमें देख लेने। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे सुनील नरीन को अभी तक एक भी जगह पे कैप्टन या वाइस कैप्टन नहीं बनाया था, तो इनको यहाँ पे मैं कैप्टन बनाऊंगा। इक्यावन परसेंट से भी ज़्यादा लोगों ने बनाया भी है और साथ ही साथ मैंने वाइस कैप्टन बनाया टी वेबस्टर को। अगर आप चाहे तो किसी और को भी वाइस कैप्टन बना सकते हैं, लेकिन कैप्टन बिल्कुल भी चेंज मत कीजिएगा। चलिए दोस्तों टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं एल जूलियन को मैंने कीपिंग में लिया, इसके अलावा कोई और कीपर नहीं ले रहा हूँ। अगर बैटिंग की बात करें तो टी वेबस्टर, के सिमोन्स और जे जग्स इसार को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। तीनों अच्छे खासे बल्लेबाज है, जरूर आपको फायदा दिला सकते हैं। इसके बाद मेरे पास चार ऑलराउंडर है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं केरन पोलार्ड है, सुनील नरीन है, जे मोहम्मद को भी मैंने ले लिया है और एम रिचर्ड्स को भी मैंने शामिल कर लिया। तो कुल मिला के ये टीम भी काफ़ी अच्छी और ख़तरनाक बन गई है। इसके बाद गेंदबाजी में मैंने ऑफकोर्स रवि रामपाल को अभी तक दोनों टीमों में लिया था, लेकिन इस टीम में मैं उनको ड्रॉप कर रहा हूँ और बी चार्ल्स के साथ जा रहा हूँ, वी सिंह के साथ जा रहा हूँ और सी रामा रायमोंड के साथ इस टीम में जाने वाला हूँ। तो मुझे लगता है ये टीम हमारी सबसे ज़्यादा खतरनाक टीम बन गई है। तो इस टीम को मैं ज़रूर कहूँगा दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। स्मॉल लीग के लिए भी अगर यूज़ करनी है तो पहले इसे सिर्फ एक ग्रैंड लीग लगा दीजिएगा, ताकि आपको ग्रैंड लीग में ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग हो या फिर आप ग्रैंड लीग जीत सके। तो इसीलिए सिर्फ एक ग्रीन एक ग्रैंड लीग इस टीम पे ज़रूर लगा दीजिएगा। फिर अगर आपको इसे स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ करना है तो ज़रूर कर सकते हैं, वरना आप इसे प्योर ऑफ वेस्ट कर देंगे अगर इस पर सिर्फ और सिर्फ स्मॉल टीम लगाएंगे। तो इस तरह से तीसरी टीम हमारी सबसे बेस्ट बन चुकी है। कैप्टन और वाइस कैप्टन देख लेते हैं तो यहाँ पे ज़बरदस्त कैप्टन है हमारे सुनील नरीन। जी हाँ दोस्तों, हम सबको पता है कि सुनील नरीन किस तरह से बैटिंग कर सकते हैं, किस तरह से बॉलिंग करते हैं। बॉलिंग में तो उनका कोई जवाब ही नहीं है। साथ ही साथ बैटिंग अगर इनको टॉप ऑर्डर में भेज दिया जाए जैसे कि ओपनिंग के लिए, तो ये खतरनाक स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। तो इसीलिए मैंने इनको कैप्टन बनाया और टी वेबस्टर को इस बार वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। हाँ, अगर आपको वाइस कैप्टन चेंज करना है तो आप ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन मैं फिलहाल टी वेबस्टर के साथ जाऊँगा। मुझे लगता है कि ये ज़्यादा बेटर रहेंगे ऑप्शन। अगर आप किसी और को बनाना चाहते हैं तो ज़रूर बना सकते हैं। तो फिर से कहूँगा दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा नहीं, आपकी इस टीम को सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। हाँ, अगर आप ग्रैंड लीग के बाद अगर स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है ज़्यादा बेटर रहेगा ग्रैंड लीग के लिए। चलिए दोस्तों, इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, अगर आप इन तीनों टीमों में कुछ चेंजेस करना चाहते हैं या कैप्टन और वाइस कैप्टन चेंज करना चाहते हैं तो ज़रूर कर सकते हैं। और आ, लेकिन चेंजेस करना थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है, काफ़ी अच्छी टीमें बन चुकी है, तो आप इसी तरह से रहने देंगे तो ज़्यादा बेटर है। तो आई होप आपको मेरी तीनों टीमें और मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा, और अगर पसंद आए तो इसे लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए, और चैनल को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लीजिए, और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले ताकि ऐसे ही वीडियो आप तक पहुँचते रहे। साथ ही साथ मैंने अपने टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, वहाँ पे जाके टेलीग्राम को ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए तो ताकि आपको समय पे कुछ भी चेंजेस होते तो वो उसके बारे में मैं बता सकूँ किसे ड्रॉप किया गया है और उनकी जगह पे आप किसको ले सकते हैं, ये सब बातें मैं आपको बता सकूँ। और साथ ही साथ फिर से कहूँगा दोस्तों, पहली मैच है इन दोनों टीमों की तो ज़्यादा चेंजेस हो सकते हैं, तो ज़रूर टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, गुड बाय।
तू आ रहे।